Hello everyone, welcome to chemistry with Aryan Tiwari. तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, यानी जो चैप्टर नंबर आपका सिक्स class 11 thermodynamics यानी ऊष्मागतिकी। तो अगर ऊष्मागतिकी से आप डरते हैं तो मैं आपको ऊष्मागतिकी सिखाऊंगा, एक बेहतरीन तरीके से हम लोग सीखेंगे। मैंने इससे एक वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, तो उसको आप देख सकते हैं। ये दूसरा पार्ट है, उसके बारे में बात करेंगे। तो इसमें जो हमें पढ़ना है, जैसे मैंने उसमें बात कर लिया था निकाय क्या होते हैं, सराउंडिंग क्या होते हैं, निकाय के प्रकार क्या होते हैं, वो सब मैंने बात कर लिया था। अब हम लोग बात करते हैं nikai ke gun। और यहाँ से जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत ही आते हैं, आई टी जे हो गया, नीट हो गया, कोई कंपटीशन हो गया, यहाँ से आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो हमें पढ़ना है nikai ke gun यानी प्रॉपर्टीज ऑफ जो है प्रॉपर्टीज ऑफ सिस्टम, ठीक है। तो इसमें जो पढ़ना है ये है आपका विशिष्ट या गहन गुण। क्या है? विशिष्ट या गहन गुण, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में intensive प्रॉपर्टी। तो intensive प्रॉपर्टी का डिफिनीशन क्या होगा, परिभाषा क्या होगा? कह रहा है किसी निकाय का वह गुण जो निकाय में उपस्थित पदार्थ की मात्रा पर निर्भर नहीं करता है, जो निकाय में उपस्थित पदार्थ की मात्रा पर निर्भर नहीं करता है, गहन गुण कहलाता है। जो पदार्थ की मात्रा पर निर्भर ना करे यानी द्रव्यमान पर निर्भर ना करे तो उसे हम क्या कहेंगे? गहन गुण कहेंगे। क्या कहेंगे? गहन गुण। याद कैसे आएंगे? कभी कभी क्या होता है, कंफ्यूजन हो जाता है, गहन गुण किसे कहते हैं, ठीक है। तो देखिए गहन कहिए या विशिष्ट कहिए, तो विशिष्ट मतलब कहते हैं ना ये विशेष व्यक्ति है, यानी विशिष्ट व्यक्ति है। इसका मतलब है उसके पास, उसके पास कुछ भी हो, माने उसके पैसे वैसे से कोई मतलब नहीं, कोई द्रव्यमान की पदार्थ, पदार्थ से कोई वैल्यू ही नहीं है उसके जीवन में, यानी वो विशेष व्यक्ति है, महान व्यक्ति है, ये यानी वो द्रव्यमान पर निर्भर नहीं कर रहा है, पदार्थ की मात्रा पर निर्भर करें कि उसके पास प्रॉपर्टी क्या है, क्या है, ऐसा कुछ कह सकते हैं। यहाँ से हम कह सकते हैं कि यानी वह गुण जो पदार्थ की मात्रा पर निर्भर नहीं करता है उसे हम क्या कहते हैं, विशिष्ट या गहन गुण। जैसे कह रहा है ताप है, घनत्व है, दाब है, क्वथनांक, गलनांक, हिमांक, पृष्ठ तनाव, विशिष्ट ऊष्मा, श्यानता, ठीक है, आदि जो है ये क्या है आपके, तो हम ये कह सकते हैं ये विशिष्ट या गहन गुण है। क्लियर। अब ये कैसे समझ में आएगा कि ताप जो है वो विशिष्ट है, समझ में नहीं आया, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक बेहतरीन एग्जाम्पल समझते हैं कि जैसे मान लीजिए, समझना है कि जैसे मान लीजिए हमारे पास क्या है, एक रूम, जैसे हम लोग जहाँ पे आप रूम में, जिस रूम में घर में हैं, कमरे में हैं, वहाँ का तापमान मान लीजिए होगा कितना, मान लीजिए थर्टी डिग्री सेल्सियस होगा या ट्वेंटी फाइव, जो भी मान सकते हैं, थर्टी डिग्री सेल्सियस होगा। अब इस कमरे को दो भाग में बांट दो तो यानी पदार्थ जो है वो दो भाग में बढ़ गया।
तो क्या टेम्परेचर जो है वो भी बढ़ जाएगा कि ये ये तीस था पूरा तो क्या पंद्रह डिग्री सेल्सियस एक रूम का हो जाएगा और पंद्रह डिग्री सेल्सियस एक रूम का हो जाएगा? बिल्कुल नहीं होगा। ये क्या होगा? दोनों का तापमान क्या होगा? तीस ही डिग्री सेल्सियस रहेगा। जैसे मान लो जिस रूम में आप खड़े हैं, यहाँ पर एक क्या लगा दें, पार्टीशन कर दें, यानी इसको दो कमरा बना दें तो तापमान तो वही रहने वाला है, इधर भी तीस डिग्री सेल्सियस, इधर भी तीस डिग्री सेल्सियस। ठीक है तो हमने क्या किया, पदार्थ को दो भागों में बांटा, यानी द्रव्यमान हमने बदला, लेकिन तापमान पे कोई परिवर्तन नहीं हुआ। इसका मतलब क्या है कि ताप जो है वो द्रव्यमान पर निर्भर नहीं कर रहा है। क्लियर हुआ? तो तापमान क्या हो गया, यानी टेम्परेचर क्या हो गया, तो हम कहें ये Intensive प्रॉपर्टी हो गया। क्या हो गया? Intensive प्रॉपर्टी हो गया। दाब घनत्व है, दाब है। दाब कैसे समझेंगे कि जैसे मान लीजिए कोई दाब है, जैसे मान लीजिए हम हम लोग यहाँ खड़े हैं, तो हम कहेंगे एक वायुमंडलीय दाब है। कितना है? एक वायुमंडलीय दाब है। या हम कहेंगे कि एक एटीएम दाब है, यानी वायु का क्या है, हमारे ऊपर एक वायुमंडलीय दाब पड़ रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, हम चाहे जहां इस कमरे में खड़े रहेंगे वो एक ही एटीएम होगा। या हम कहेंगे कि इस पर जो है क्या है, एक एटीएम का दाब लग रहा है, तो अगर हम इसको कट कर दें, दो भागों में बांट दें, तो पदार्थ तो आधा बट गया, तो क्या दाब भी बदल जाएगा? नहीं, तो हम कहेंगे इस पर भी एक एटीएम आधे भी पड़ेगा, आधा इस पर भी, नहीं कह सकते हैं आधे पर एक एटीएम भी पड़ेगा। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि इसका दाब जो है वो कभी नहीं बदलेगा। तो ना तो टेम्परेचर बदलेगा, ना तो दाब बदलेगा। ठीक है, इसे हम आधा नहीं कर सकते हैं, वो एक वायुमंडलीय दाब है तो एक वायुमंडलीय दाब रहेगा, रूम को चाहे तीन नहीं चार भाग में बांट दो। क्लियर हुआ? उसी प्रकार से अगर हम बात करें गलनांक है, तो गलनांक क्या है, कहते हैं ना कि मान लीजिए गल, गल, गलनांक की हम बात कर लें, कोई पदार्थ है, कोई पदार्थ हम कहें उसका तापमान, उसका गलनांक जो है वो सौ डिग्री सेल्सियस है, यानी चाहे आप एक ग्राम लीजिए, चाहे वो दो ग्राम लीजिए, चाहे तीन ग्राम लीजिए, तो गलनांक जो होगा यानी उसका क्या होगा, उस पदार्थ का सौ डिग्री सेल्सियस ही होगा, यानी सौ डिग्री सेल्सियस पर क्या हो जाएगा, वो गल जाएगा। तो पदार्थ का जो गलनांक है या हिमांक है तो क्या हो जाएगा, उसके एक निश्चित ताप पर ही क्या हो जाएगा, वो जा करके क्या हो जाएगा, वो बर्फ में बदल जाएगा। अगर पृष्ठ तनाव की बात करें तो पृष्ठ तनाव क्या होता है कि दरों की सतह पर लगने वाला एकांक, लगने वाले एकांक क्षेत्रफल पर जो बल होता है उसी को क्या कहते हैं हम, पृष्ठ तनाव। तो जहां पर एकांक आ गया यानी प्रति सेंटीमीटर क्यूब आ गया, तो वहां पर क्या हो गया, पर सेंटीमीटर क्यूब यानी एरिया को फिक्स कर दिया गया। तब पूछा जा रहा है कि कितना उस पर बल लगने वाला है। तो इसका मतलब क्या है कि ये क्या पृष्ठ तनाव भी क्या हो जाएगा आपका, कह दे विशिष्ट गुण हो जाएगा। विशिष्ट ऊष्मा नाम ही है, विशिष्ट ऊष्मा, विशिष्ट यानी गहन। ठीक है, श्यानता हो गया, तो श्यानता क्या होता है, एकांक क्षेत्रफल यानी दो दरों के एकांक क्षेत्रफल के मध्य लगने वाला, दो दरों के परतों के एकांक क्षेत्रफल के बीच में लगने वाला विरोधी बल जो होता है उसी को क्या कहते हैं, श्यानता। तो यहाँ पर भी क्या हो गया कि एरिया को फिक्स कर दिया गया। तो जब किसी एरिया को फिक्स कर दिया जाएगा, क्षेत्रफल को क्या कर दिया जाएगा, फिक्स कर दिया जाएगा, तो कहाँ पहुंच जाएगा, तो हम कहेंगे विशिष्ट गुण या गहन गुण में हो जाएगा। क्लियर। यहाँ घनत्व है, घनत्व को क्या कहेंगे, घनत्व को कहते हैं हम ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, यही तो कहते हो। घनत्व बराबर क्या होता है, तो घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान, क्या होता है, द्रव्यमान बटे क्या हो जाएगा, द्रव्यमान बटे क्या हो जाएगा, आयतन हो जाएगा, द्रव्यमान बटे आयतन हो जाएगा। तो हम कहेंगे घनत्व भी क्या है, तो घनत्व क्या हो जाएगा आपका, गहन गुण यानी विशिष्ट गुण हो गया। अब आप सोचोगे कि ये भाई ये तो यहाँ द्रव्यमान है ही है, तो द्रव्यमान पर निर्भर नहीं कर रहा है, तो द्रव्यमान है और यहाँ पर क्या है, आयतन है। तो यहाँ पर हमें एक नियम पढ़ना पड़ेगा। वो नियम क्या है, देखिए इसको समझने के लिए नियम क्या कह रहा कि अगर कोई विस्तीर्ण गुण है यानी गहन गुण है, ये, ये क्या है आपका विस्तीर्ण गुण, विस्तीर्ण गुण अगर है तो इसे हम क्या कहते हैं, हम गहन गुण कहेंगे। इसको अभी थोड़े देर बाद समझ में आएगा, तो अभी इसको होल्ड करके रखेंगे हम लोग घनत्व वाले को। क्लियर, अभी बाद में हमें समझ में आएगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। ठीक है, अब थोड़ा सा हम विस्तीर्ण गुण के बारे में समझ लेते हैं। विस्तीर्ण गुण क्या कहता है, विस्तीर्ण गुण यानी extensive प्रॉपर्टी। Extensive प्रॉपर्टी क्या है, यानी किसी निकाय का वह गुण जो निकाय में उपस्थित पदार्थ की मात्रा पर निर्भर करेगा। कह रहा विस्तीर्ण, विस्तीर्ण मतलब विस्तार, ऐसे समझो विस्तार करना है, बढ़ाना है, तो जोड़ना पड़ेगा, सामान लाना पड़ेगा, विस्तार तभी होगा। यानी द्रव्यमान हमें चाहिए, यानी द्रव्यमान पर निर्भर करेगा। तो विस्तीर्ण गुण मतलब क्या होगा, किसी निकाय का वह गुण जो निकाय में उपस्थित पदार्थ की मात्रा पर निर्भर करेगा उसे क्या कहेंगे हम, विस्तीर्ण गुण यानी extensive प्रॉपर्टी। यानी extensive प्रॉपर्टी जो होगा वो सब्सटेंस के यानी पदार्थ के मास पर डिपेंड करेगा, मास पर क्या होगा, डिपेंड करेगा। ठीक है, तो उसे हम कैसे समझेंगे, जैसे मान लीजिए द्रव्यमान है, ठीक है, तो द्रव्यमान मान लीजिए क्या है, वो तो है ही है, मास पर निर्भर कर रहा है। ठीक है, तो द्रव्यमान क्या है, जैसे मान लो इसका है, आधा कर दोगे तो इसका द्रव्यमान आधा हो जाएगा, इसका द्रव्यमान आधा हो गया। ठीक है, तो वही कह रहा है कि अगर मान लो हमारे पास टुकड़ा है और इसका द्रव्यमान कितना है, एक किलोग्राम है, अब इसको काट दोगे तो हम कहेंगे आधा ये हो गया, आधा ये हो गया, यानी आपने पार्टीशन जब कर दिया, दो भाग में बांट दिया, तो ये दो बराबर भागों में बढ़ गया, आधा हो गया। तो जो गुण आधा हो जाएगा, जो गुण आधा हो जाएगा उसे हम कहेंगे विस्तीर्ण गुण, और जिसमें कोई गुण में परिवर्तन नहीं होगा उसे हम कहेंगे गहन गुण। क्लियर हुआ बात। अब यहाँ पर कह रहा है कि द्रव्यमान जो है उसको अगर हम बांटेंगे तो जैसे मान लो एक किलोग्राम कुछ चीनी है तो उसे दो बराबर भागों में बांट दो तो आधा आधा आ जाएगा, तो आधा के जी इधर आधा के जी उधर। क्लियर, तो हम कहेंगे द्रव्यमान हो गया। आयतन है तो आयतन मतलब जैसे मान लीजिए हमारे पास क्या है, कोई मग है, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर कोई हमारे पास क्या है, मग है, ठीक है, इसमें एक लीटर पानी भरा हुआ है, क्या है, एक, एक लीटर पानी भरा हुआ है। अब मैं कह दूं कि इस पे एक पार्टीशन लगा दूं, दो बराबर भागों में बांट दें, तो हम कहेंगे ये आयतन आधा हो गया, ये आयतन क्या हो गया, आधा हो गया। तो आधा हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, ये विस्तीर्ण गुण हो गया। क्या हो गया, ये विस्तीर्ण गुण हो गया है, यानी extensive प्रॉपर्टी। तो वॉल्यूम जो होता है, यानी आयतन जो होता है वो क्या होता है आपका, extensive प्रॉपर्टी होता है। क्लियर, अब उसी प्रकार से देखें, कह रहा मोलों की संख्या, तो गैसों के मोलों की संख्या, जैसे मान लीजिए हमारे हम जो जिस रूम में हम लोग खड़े हैं, मान लीजिए हमारे पास क्या है, एक लाख अणु हैं या दस हजार अणु हैं, ठीक है। तो मान लीजिए एक हज़ार है, सपोज करते हैं एक हज़ार अणु है हमारे पास गैस के। अगर हम इसको दो बराबर यानी एक, एक हज़ार मोल हैं किसने, गैस के, क्लियर, यानी ऑक्सीजन गैस है या कोई गैस है मान लीजिए। अब इसमें एक हज़ार है, अब मान लीजिए हम पार्टीशन कर देंगे, दो बराबर भागों में बांट देंगे, तो हम कहेंगे आ, एक पाँच सौ इसमें हो जाएगा तो पाँच सौ इसमें हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि मोलों की संख्या परिवर्तित हो गई, तो मोल की संख्या भी क्या हो जाएगी, तो हम ये कहेंगे कि यह क्या होगा, विस्तीर्ण हो जाएगा। क्या हो जाएगा, विस्तीर्ण हो गया। एंथैल्पी है यानी उष्मा, तो ध्यान में रखेंगे कि जो ऊर्जा होती है, क्या होती है, कोई भी ऊर्जा की बात कर लें, कोई भी ऊर्जा एनर्जी की बात कर लें, तो वो क्या हो जाएगा, विस्तीर्ण ऊर्जा होगा, विस्तीर्ण गुण होगा। क्या होगा, विस्तीर्ण यानी extensive होगा, कोई भी एनर्जी की बात करोगे। क्यों? क्योंकि ऊर्जा जो होती है वो कहीं ना कहीं, जैसे मान लीजिए कह सकते हैं कि अगर हम बात करें गतिज ऊर्जा, क्या होता है, गतिज ऊर्जा, तो क्या बोलते हैं उसको, हाफ एम बी स्क्वायर। तो एम क्या है, द्रव्यमान है, तो द्रव्यमान पर निर्भर कर रहा है, मास पर निर्भर कर रहा है, तो मास पे डिपेंड करता है, इसलिए एनर्जी जो है वो क्या है आपका extensive प्रॉपर्टी है, यानी ये विस्तीर्ण गुण है। क्लियर। तो चाहे आपका एंथैल्पी हो गया, गिब्स ऊर्जा हो गया, ठीक है, एंट्रॉपी भी क्या है, एक टाइप का कह सकते हैं ऊर्जा है। यहाँ पर अगर बात करें तो आंतरिक ऊर्जा है, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, तो जितने भी ऊर्जाएं हैं वो सब क्या हो जाएंगे, तो हम कहेंगे ये विस्तीर्ण गुण हो जाएगा। क्या हो जाएगा, विस्तीर्ण गुण होगा। क्लियर हुआ। अब यहाँ देखिए क्या है, इस उष्मा है, उष्मा जो धारिता है, उष्मा धारिता, ये थोड़ा सा कह सकते हैं क्या हो जाएगा, उष्मा धारिता है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये विस्तीर्ण गुण के अंतर्गत आएगा। कहाँ आएगा, विस्तीर्ण गुण के अंतर्गत आएगा। लेकिन अगर मैं यहाँ एक वर्ड लगा दूं, क्या शब्द लगा दूं, मोलर, क्या लगाऊं, मोलर उष्माधारिता, मोलर उष्माधारिता, इसका मतलब क्या होगा, मोलर मतलब एक मोल का उसमें, एक मोल कोई पदार्थ होगा या सब, सब्सटेंस होंगे, उसका एक मोलर जो विलयन होगा उसकी जो उष्मा की धारिता होगी। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर एक मोल निश्चित कर दिया गया, उसका एक मोलर क्या किया, मोलरता सांद्रता क्या कर दिया गया, निश्चित कर दिया गया। तो इसलिए क्या हो जाएगा, ये मोलर जो शब्द आ गया वो कहाँ चला जाएगा, तो ये ध्यान में रखेंगे जो मोलर उष्माधारी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मोलर उष्माधारिता जो होता है वो क्या होता है आपका, विशिष्ट गुण या intensive प्रॉपर्टी होगा। क्या होगा, intensive प्रॉपर्टी होगा, या इसी को हम गहन गुण कहेंगे। तो ये ध्यान में रखेंगे, मोलर उष्माधारिता आ गया या विशिष्ट कोई शब्द आ गया, तो विशिष्ट का मतलब हो गया विशेष, यानी वो किसी एकांक की बात करेगा या जिसके यूनिट में पर सेंटीमीटर क्यूब आ गया, यानी एकांक क्षेत्रफल की बात करेगा, ठीक है, आयतन की बात करेगा, तो क्या हो जाएगा आपका, गहन गुण में चला जाएगा, यानी intensive प्रॉपर्टी में चला जाएगा। क्लियर हो, ये आ गया समय।
अब यहाँ पर जो है ये ध्यान में रखिए, ऊष्माधारिता हो गया, एंट्रॉपी हो गया, आंतरिक ऊर्जा हो गया, ये सब क्या है आपके विस्तीर्ण गुण है, ठीक है। अब कह रहा है नियम, कुछ नियम ध्यान में रखेंगे। जैसे कह रहा है कि अगर विस्तीर्ण गुण है मतलब ये द्रव्यमान पर निर्भर करेगा, विस्तीर्ण गुण है ये भी द्रव्यमान पर निर्भर करेगा। तो अगर विस्तीर्ण गुण और विस्तीर्ण गुण दो गुणों को अगर हम डिवाइड कर देते हैं तो ये गहन गुण यानी Intensive प्रॉपर्टी हो जाएगा। क्लियर, यानी extensive divided by extensive equal to क्या हो जाएगा, Intensive हो जाएगा। क्लियर हुआ, यानी दो extensive. अब वहीं पे आ गए कहाँ पे, घनत्व वाले पे। तो घनत्व जो हमने समझा वो क्या समझा, देखो घनत्व अगर देखें तो क्या होता है, द्रव्यमान, क्या है, द्रव्यमान बटे क्या होगा, आयतन। तो द्रव्यमान क्या है, तो हम कहेंगे द्रव्यमान तो दो भागों में बांटोगे आधा हो जाएगा, यानी ये तो विस्तीर्ण है। क्या है आपका, विस्तीर्ण है गुण है। क्लियर, यानी आपका extensive प्रॉपर्टी है। अब आयतन की अगर बात करें तो आयतन भी क्या है, दो बराबर भागों में आधा लीटर आधा लीटर बट जाएगा, तो हम कहेंगे ये भी क्या है, विस्तीर्ण है। तो विस्तीर्ण और विस्तीर्ण को अगर हम भाग दे देते हैं तो क्या बन जाएगा, तो हम कहेंगे ये गहन बन जाएगा, यानी Intensive हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, Intensive हो जाएगा। क्लियर, तो ध्यान में रखेंगे घनत्व यानी जो है वो क्या हो जाएगा आपका, Intensive प्रॉपर्टी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, Intensive हो जाएगा। क्लियर, अब यहाँ पे जैसे मान लीजिए हमारे पास और आ गया सांद्रता, क्या है, सांद्रता है। तो सांद्रता देखें तो जैसे मान लीजिए मोलरता कहते हैं कि मोल पर लीटर, मोल पर लीटर यानी ये आयतन होता है, मोलों की संख्या बटे आयतन होगा। तो मोल क्या है, तो मोल कहेंगे ये तो मोलों की संख्या बदलती है, यानी जैसे मान लो सौ मोल है, दो बराबर भागों में बांटेंगे तो गैस के अणुओं की संख्या कम हो जाएगी, यानी आधा आधा हो जाएगा, पचास पचास हो जाएगा। तो मोलों की जो संख्या है, मोलों की संख्या बटे क्या होता है, आयतन। तो मोलों की जो संख्या है ये भी क्या है आपका, विस्तीर्ण है। क्या है, विस्तीर्ण है। और आयतन भी क्या है आपका, विस्तीर्ण है। तो इसका मतलब विस्तीर्ण विस्तीर्ण क्या हो जाएगा आपका, गहन हो जाएगा, यानी extensive extensive क्या हो जाएगा, Intensive हो जाएगा। क्या हो जाएगा, Intensive हो जाएगा। तो सांद्रता जो होता है वो क्या है आपका, Intensive. अब सांद्रता में देखिए क्या होगा, कोई भी दुनिया की सांद्रता ले लो, कौन सा, जैसे मोलरता हो गया, नॉर्मलता हो गया, ठीक है, मोलरता है, नॉर्मलता है, ग्राम पर लीटर सांद्रता है, या हम कह सकते हैं हम लोग पढ़े थे डब्लू बाई डब्लू परसेंटेज, यानी द्रव द्रव्यमान द्रव्यमान परसेंटेज प्रतिशत मात्रा पढ़े थे, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत पढ़े थे, ठीक है, मोल प्रभाव मोल फ्रैक्शन पढ़े थे, ठीक है। तो वही है mass by mass percentage, volume by volume percentage, mass by volume percentage, या हम लोग बात करें मोल फ्रैक्शन की बात करें तो जितनी भी सांद्रताएं होती हैं वो क्या होती हैं, ये आपकी क्या हो जाएँगी, ये गहन प्रॉपर्टी हो जाएगी, गहन गुण हो जाएगा, यानी Intensive प्रॉपर्टी हो जाएगा। क्लियर हुआ? क्यों? क्योंकि विस्तीर्ण विस्तीर्ण क्या हो जाएगा आपका, गहन हो जाएगा। क्लियर? तो ये जो है हमने इसको देख लिया, ठीक है। यहाँ पर अब इतने तो हमने पढ़ लिया, तो हमें ध्यान क्या रखना है, कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। तो देखिए क्वेश्चन जो है आपका आता है कहाँ से, पृष्ठ तनाव से। पृष्ठ तनाव आता है, श्यानता से आता है, ठीक है। विशिष्ट है तो, तो याद हो जाएगा, विशिष्ट मतलब विशिष्ट, ठीक है, गुण। उष्मा, मोलर उष्माधारिता, ये तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर देखें तो इसमें जो है इंथैल्पी है, मुक्त ऊर्जा है, उष्माधारिता है, एंट्रोपी है, आंतरिक ऊर्जा है, ठीक है। तो ऊर्जा जो भी होगा वो ध्यान में रखेंगे कि आपका क्या हो जाएगा, विस्तीर्ण गुण हो जाएगा। क्या होगा, extensive प्रॉपर्टी हो जाएगा। बशर्ते मोलर शब्द आ गया अगर, ठीक है, तो मोलर शब्द आ गया तो ऊपर चला जाएगा। कहाँ चला जाएगा, वो मो, मोलर, जैसे कह रहा है उष्माधारिता है, तो मोलर उष्माधारिता कहाँ चला गया, तो हम कहेंगे गहन में चला गया। कहाँ चला जाएगा, गहन में, ठीक है। अब एक और चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, ये क्वेश्चन यहाँ से आता है कि बोलेगा विस्तीर्ण गुण क्या होता है, योगशील गुण होता है। क्या, यानी एडिटिव प्रॉपर्टी होता है, यानी extensive जो होता है, extensive extensive जो प्रॉपर्टी होती है वो कैसी होती है, एडिटिव प्रॉपर्टी होती है, यानी योगशील होता है, यानी जुड़ जाता है। कैसे, जहरा मान लो हमारे पास क्या है, द्रव्यमान है, तो कहेंगे आधा किलो हमने ले लिया एक टुकड़ा या एक पदार्थ ले लिया और हमने एक पदार्थ और ले लिया, यानी आधा किलोग्राम हमने चीनी ले लिया, आधा किलोग्राम चीनी ले लिया, दोनों को मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा, तो कहेंगे एक किलोग्राम हो गया। क्या हो गया, एक किलोग्राम हो गया, यानी जुड़ गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या हो गया कि ये द्रव्यमान आपने बदला तो पदार्थ का गुण बदल गया, तो हमें कहेंगे कि ये पदार्थ की मात्रा पर निर्भर कर रहा है, इसलिए हम ये कहेंगे कि इसे योग हो रहा है, योगशील है, यानी एडिटिव प्रॉपर्टी है। तो ध्यान में रखेंगे कि विस्तीर्ण यानी extensive जो प्रॉपर्टी होती है वह कैसी होती है, योगशील होती है, गुण होती है, यानी एडिटिव प्रॉपर्टी होती है। अब यहाँ पे बात करते हैं जबकि गहन जो होता है वह योगशील गुण नहीं होता है, यानी नॉन एडिटिव प्रॉपर्टी होता है। कौन, कहेंगे Intensive. क्या होता है, Intensive. कैसे, अब उसको समझ लेते हैं। जैसे हमारे पास क्या है, कह रहा है कि तापमान है, सिंपल सा बात है कि मान लीजिए हमारे एक रूम का तापमान है कुछ, मान लीजिए 25 डिग्री सेल्सियस या 30 हमने माना था तो 30 डिग्री सेल्सियस, दूसरे रूम का भी है क्या बगल में, वो भी 30 डिग्री सेल्सियस है। अब इसको दोनों को मिला लो तो टेम्परेचर कितना रहेगा, तो हम कहेंगे 30 डिग्री सेल्सियस रहेगा। बदलेगा कि 30 30 60 हो जाएगा? नहीं होगा। इसका मतलब ऐड करने पर कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। जैसे हम कहें कि ये कोई गिलास में दो, दो गिलास में हमने पानी ले लिया, दो गिलास में हमने क्या कर लिया, पानी ले लिया, और उसका तापमान मान लीजिए हमारे पास क्या चौबीस पच्चीस डिग्री सेल्सियस है, दोनों को मिला दो और दोनों का तापमान 25 25 है, दोनों को मिला दो एक गिलास में तो क्या हो जाएगा, 50 हो जाएगा? नहीं होगा, 50 डिग्री सेल्सियस नहीं होगा, यानी जोड़ नहीं रहा है, तो यानी नॉन एडिटिव हो गया। तो वही कह रहा है कि जो Intensive होता है वो कैसा होता है, नॉन, कह सकते हैं एडिटिव प्रॉपर्टी होती है। क्या होती है, नॉन एडिटिव प्रॉपर्टी होती है। ठीक है, अब बात करते हैं कुछ अलग टॉपिक। तो हम लोग बात करते हैं यहाँ पर देखिए दो क्वेश्चन मैंने दिया है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है क्या, निम्नलिखित में कौन सा विस्तीर्ण गुण है। क्या है, ऐसे क्वेश्चन आएगा, निम्नलिखित में कौन सा विस्तीर्ण गुण है, यानी विस्तीर्ण मतलब क्या होगा, extensive प्रॉपर्टी है। क्या है, extensive प्रॉपर्टी है। ठीक है, तो कह रहा है टेम्परेचर यानी तापमान, तो टेम्परेचर बदलेगा, दो भागों में बांटने पर टेम्परेचर नहीं बदलेगा, इसका मतलब क्या है, ये तो गया क्लियर। यानी मैंने कहा था कि अगर रूम है, एक रूम है, एक घर है, ठीक है, अगर उस पर रूम का टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस है, तो अगर दो भागों में से बांट दोगे तो दोनों तरफ क्या होगा, 25-25 होगा। इसका मतलब क्या है, ये विस्तीर्ण नहीं है, ये क्या है, गहन है। क्या है, गहन है, यानी Intensive है। क्लियर। उसी टाइप से आपको घनत्व, तो घनत्व में क्या कहा गया, तो घनत्व बराबर क्या कहा गया आपका, द्रव्यमान बटे क्या होता है, आयतन। द्रव्यमान बटे क्या होता है, आयतन होता है। और द्रव्यमान यानी मास, मास बाय वॉल्यूम, तो ये क्या होता है द्रव्यमान, तो कहेंगे ये तो क्या होता है आपका, extensive होता है। क्या होता है, extensive यानी विस्तीर्ण होता है। आयतन भी क्या होता है, extensive यानी विस्तीर्ण, विस्तीर्ण होता है। और विस्तीर्ण विस्तीर्ण क्या होता है, Intensive हो जाएगा। क्या हो जाएगा, Intensive हो जाएगा, यानी गहन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, गहन। तो इसका मतलब घनत्व भी क्या है आपका, गहन है। मोलर आयतन, तो आयतन क्या था, तो कह रहा था कि आयतन, जैसे मान लो हमने दो लीटर पानी लिया था, उसको अगर हम दो बराबर भागों में बांट करें, बांट दें, तो एक लीटर इधर एक लीटर इधर, यानी द्रव्यमान बदल रहा है, द्रव्यमान बदल रहा है, गुण बदल रहा है। तो आयतन भी क्या हो जाएगा, आयतन कह सकते हैं कि क्या था आपका, तो कहते थे वो विस्तीर्ण था, यानी extensive, यानी वॉल्यूम क्या है आपका, extensive है, लेकिन मोलर आ गया, यानी निश्चित कर दिया कि एक मोल पर लीटर। इसका मतलब क्या हो गया, ये फिक्स कर दिया कि एक ही मोल का आपको बताना है। क्लियर हुआ। तो इसका मतलब क्या हो गया कि मोलर यानी मोलों की संख्या है और आयतन है, तो दोनों क्या हो गया, विस्तीर्ण विस्तीर्ण। ठीक है, तो विस्तीर्ण विस्तीर्ण क्या हो जाएंगे, तो extensive extensive क्या हो जाएंगे, Intensive. तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, Intensive हो जाएगा। अब गिब्स ऊर्जा, मैंने कहा था कि कोई भी अगर ऊर्जा आ रही है, गिब्स ऊर्जा आ रही है, कोई ऊर्जा आ रही है, तो वो क्या हो जाएगी आपका, ये extensive प्रॉपर्टी हो जाएगा। यानी हमें कह सकते हैं डेल्टा जी क्या होता है आपका, extensive प्रॉपर्टी होता है। क्लियर। अब दूसरा क्वेश्चन है, कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है। तो अगर आप इस वीडियो को आप बेहतरीन तरीके से देखे हैं तो आप इसका आंसर बताने की कोशिश करेंगे, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है, तो अगर ये पूरा वीडियो देखें तो मुझे नहीं लगता है कि ये क्वेश्चन आपका छूट जाएगा। ठीक है, तो इसी टाइप से क्वेश्चंस को आते, क्वेश्चंस आते हैं I T J NEET या कोई कंपटीशन में। ठीक है, तो इसी तरीके से वीडियो में बने रहिए। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।